आज की क्लास और इसके पहले वाले क्लास में भी हम पढ़े थे Kshitiz के गद्य खंड का सेकंड चैप्टर और आपकी बुक का इलेवेंथ चैप्टर बाल गोविंद भगत, जिसके जो रचनाकार हैं वो रामवृक्ष बेनीपुरी जी हैं। और इनके बारे में हम लोग पढ़े भी थे कि रामवृक्ष बेनीपुरी का जो जन्म हुआ था वो बिहार के एक मुजफ्फरपुर ज़िले में हुआ था और वो एक भूमिहार ब्राह्मण परिवार से बिलोंग करते थे। और सिर्फ हिंदी साहित्य में नहीं बल्कि देश के स्वाधीनता आंदोलन में भी, ठीक है, उनका एक महत्वपूर्ण योगदान है। यहाँ पे लिखा भी है, यहाँ पे आप देखेंगे कि राष्ट्रीय स्वाधीनता आंदोलन में सक्रिय रूप से वे जुड़ गए या फिर उन्होंने बहुत सारे आंदोलनों में हिस्सा भी लिया और कई बार उन्हें जेल की यातनाएँ भी सहनी पड़ी। तो इस तरह से राष्ट्रीय आंदोलन में भी उनका बहुत बड़ा योगदान था और हिंदी साहित्य में काव्य, कहानियाँ, निबंध, आलोचना, ये सारी चीज़ें लिखकर हिंदी साहित्य में भी उनका एक महत्वपूर्ण योगदान रहा है, ठीक है। उन्होंने बहुत सारी रचनाएँ भी लिखी हैं, चिता के फूल, गेहूँ के गुलाब, माटी की मूर्ति, नेत्रदान, बहुत सारी रचनाएँ उन्होंने लिखी और हिंदी साहित्य को एक ऊँचे मुकाम पर पहुँचाया है, ठीक है। वो एक स्वतंत्रता सेनानी भी थे, सामाजिक कार्यकर्ता भी थे, हिंदी लेखक भी थे, एक अच्छे एडिटर भी थे, सब कुछ थे। यानी कि अगर हम एक मतलब एक शब्द में अगर हम उनके व्यक्तित्व को बताने का प्रयास करें तो हम यही चीज़ पाएंगे कि रामवृक्ष बेनीपुरी एक बहुमुखी प्रतिभावान व्यक्ति थे। यानी कि कुछ लोग होते हैं ना, वर्सटाइल होते हैं, जिनके अंदर सारे टैलेंट होते हैं, तो रामवृक्ष बेनीपुरी बिल्कुल वही थे। वो हिंदी साहित्य में भी बहुत बड़े लेखक या साहित्यकार थे और देश को स्वतंत्रता देश के स्वतंत्रता आंदोलन में भी उनका महत्वपूर्ण योगदान रहा है। तो चलिए आज हम उन्हीं के बारे में पढ़ेंगे, सॉरी उनके उनके बारे में तो हम जान गए, अब उनकी रचना के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। उनकी बहुत सारी रचनाएं हैं, उनमें से एक उनकी जो कहानी है वो है बाल गोविंद भगत के बारे में, ठीक है। बाल गोविंद भगत उनकी एक रचना है और इस रचना में लेखक ने बाल गोविंद भगत के एक पात्र को दिखाया, एक चरित्र को दिखाया है और उसकी बहुत सारी विशेषताओं को दिखाया है और ये चीज़ बताया है कि हम इस संसार में रह कर भी, गृहस्थ होकर भी एक सन्यासी का जीवन जी सकते हैं। मतलब कि हम संसार के गृहस्थ जीवन के सारे दायित्वों को निर्वाह निर, का निर्वाह भी अच्छे से कर सकते हैं और अपने अंदर की मोह माया लालच को त्याग करके एक सन्यासी का जीवन भी जी सकते हैं। तो यहाँ पर उन्होंने बाल गोविंद भगत नाम का जो एक चरित्र या एक पात्र दिखाया है उसके अंदर वो दोनों विशेषताओं को उन्होंने दिखाया है। यानी कि बाल गोविंद भगत का व्यक्तित्व इस तरीके से दिखाया है कि वो एक गृहस्थ भी है और वो एक सन्यासी भी है।
ठीक है, इसके पहले वाली क्लास में भी हम लोग पढ़े थे बाल गोविंद भगत कैसे थे, ठीक है, वो किस विचारधारा को मानते थे। तो हमने यही चीज़ पाया था आ, एक क्वेश्चन भी इससे था कि बाल गोविंद भगत का व्यक्तित्व कैसा था। तो आपका जो फर्स्ट वाला पैराग्राफ है वो बिल्कुल वही चीज़ उनका व्यक्तित्व ही दिखा रहा है कि बाल गोविंद भगत थे कैसे। यानी कि बाल गोविंद भगत मछली कद के थे, गोरे चिट्टे व्यक्ति थे, बाल पक चुका था, बहुत कम कपड़े पहनते थे, कबीरपंथी विचारधारा को वो मानते थे, बहुत सारी उनके अंदर विशेषताएँ भी थीं। ठीक है, यहाँ पर आप ऊपर की लाइंस में पढ़ोगे तो आपको उनके व्यक्तित्व की सारी विशेषताएँ आपको दिख जाएँगी। उसके बाद से हम जब देखेंगे कि बाल गोविंद भगत का व्यक्तित्व में और क्या-क्या विशेषताएँ हैं, तो हम यही चीज़ पाएंगे कि बाल गोविंद भगत क्या करते थे, कबीर को साहब मानते थे, उन्हीं के गीतों को गाते थे, कभी झूठ नहीं बोलते थे, खरा व्यवहार रखते थे और कभी कोई बात कहने में संकोच नहीं करते थे, कभी झगड़ा नहीं मोल लेते थे। तो इसका मतलब यही है कि वो कभी झूठ नहीं बोलते थे, किसी की चीज़ों को नहीं छूते थे, जो कुछ भी पैदावार होती थी उसमें से जितना उनके जीवन के लिए आवश्यक होता था वो सिर्फ उतना ही ग्रहण करते थे, बाकी क्या करते थे वो आ, जितना भी अन्य लोग हैं जिन्हें उन चीज़ों की नीड है या ज़रूरत है उन्हें क्या करते थे वो दे देते थे। यानी कि जितना उन जितना भी उनकी पैदावार होती थी उसको वो ले जाकर वो कबीर के मठ में ले जाकर वो दान कर देते थे और प्रसाद के रूप में उन्हें जितना मिलता था उतने से वो अपना जीवन यापन करते थे। तो ये थे उनके व्यक्तित्व की विशेषता। साथ ही साथ उनके व्यक्तित्व की एक और भी विशेषता थी और वो ये थी कि बाल गोविंद भगत क्या थे, संगीत के प्रति जो उनका प्रेम था वो अगाध था। ठीक है, यानी कि संगीत के प्रति भी उनकी बहुत बड़ी श्रद्धा थी या उनको संगीत से बहुत ज़्यादा प्रेम था। और रीज़न सिर्फ इतना ही था कि बाल गोविंद भगत क्या थे, कबीरपंथी विचारधारा के थे। ठीक है, यानी कि कबीर की जो भी आदर्श, कबीर को वो अपना आदर्श मानते थे और कबीर के जितने भी दोहे थे या जितने भी पद थे वो क्या करते थे, उन्हें गाते थे। और जब वो उन पदों को गाते थे तो एक ऐसा संगीत निकलता था जिससे वो तो स्वयं प्रसन्न होते ही थे, साथ ही साथ जो अन्य लोग सुनते थे वो भी क्या थे, आनंद से या खुशियों से भर जाते थे। और इस तरीके से वो अपने संगीत के माध्यम से क्या करते थे, अपने ईश्वर के प्रति अपनी भक्ति को भी प्रदर्शित करते थे। तो बहुत सारी इसमें विशेषताएं हैं और उनके व्यक्तित्व की विशेषताएं हैं। यहाँ पर लेखक ये चीज़ कह रहा है कि चाहे मौसम कुछ भी हो, ठीक है, चाहे जीवन में कितने भी उतार चढ़ाव आए हों, लेकिन उनके व्यक्तित्व में किसी भी प्रकार का कोई भी बदलाव नहीं आता था। यानी कि चाहे वो ठंडी का मौसम हो, गर्मी का मौसम हो, बरसात का मौसम हो, कोई भी मौसम हो, वो क्या करते थे, हमेशा एक जैसे ही बने रहते थे। उनके अंदर किसी भी प्रकार का कोई भी बदलाव नहीं आता था, उनकी दैनिक दिनचर्या में कोई बदलाव नहीं आता था। यहाँ पे आप देखेंगे ऊपर लाइन में लिखा भी है कि हम ये एक ही समय एक ही ऐसे समय में आपके कानों में स्वर संगीत की झनकार सी उठी। यह क्या, कौन है? पूछना पड़ेगा। बाल गोविंद भगत समूचा शरीर कीचड़ में लिथड़े अपने खेतों में रोपनी कर रहे हैं। उनकी उंगलियाँ एक एक धान के पौधे को पंक्तिबद्ध खेतों में बैठा रही है। उनके कंठ एक एक शब्द को संगीत के जीने पर चढ़ाकर ऊपर स्वर्ग की ओर भेज रहे हैं। तो इसका मतलब है कि वो जब अपने इस कबीर के पदों को गाते थे तो अपने गाने में इतने वो मंत्रमुग्ध हो जाते थे कि उनका स्वर क्या करता था एक एक करके ऊपर चढ़ता जाता था और आसपास के जो भी लोग सुनते थे, ठीक है, उनके अंदर भी एक उत्साह भर जाता था। तो यहाँ पर वो यही चीज़ बताना चाह रहे हैं कि संगीत के प्रति क्या थी, उनकी श्रद्धा अथाह थी। यानी कि जब भी आषाढ़ के रिमझिम मौसम, जब वो पूरा गाँव खेतों में निकल पड़ता था, उस समय सबके कानों में एक मधुर संगीत की लहर सुनाई देती थी। और जब सब लोग सोचते थे कि ये कौन है तो बाद में पता चलता था कि ये कौन है, बाल गोविंद भगत हैं, जो कीचड़ में लिथड़े हुए अपने खेतों में क्या कर रहे हैं, धान की या पौधों की रोपनी कर रहे हैं। और काम और संगीत की ऐसी साधना कहीं और देखने में नहीं मिलती, यानी वो अपने काम में भी पूरे मग्न रहते थे और संगीत में भी क्या करते थे, वो पूरे मग्न होकर गाते थे। फिर चाहे वो भा, भादों की आधी रात हो या कार्तिक का या फागुन का कोई भी मौसम हो, चाहे वो उमस भरी शाम हो या ठंड की कपकपाहट भरी सुबह हो, किसी भी प्रकार का मौसम हो, लेकिन उनके दैनिक दिनचर्या में किसी भी प्रकार का कोई भी बदलाव नहीं आता था। तो इसीलिए यहाँ पर बाल गोविंद भगत के बारे में अगर हम ये चीज़ देखें कि बाल गोविंद भगत क्या थे, एक ऐसे व्यक्तित्व के इंसान थे जिसका बाह्य और आंतरिक दोनों व्यक्तित्व क्या था, लोगों के लिए एक आदर्श ही था। फिर यहाँ पर फिर यहाँ पर ये भी चीज़ आप देखेंगे कि सिर्फ वो सुबह शाम ही खे सुबह अपने खेतों में ही संगीत का गायन नहीं करते थे, बल्कि शाम होते क्या करते थे, ठंडी की जब ठंडी का जब मौसम आता था तो प्रभात फेरियाँ स्टार्ट हो जाती थी। और शाम के समय भी, भी क्या करते थे, चबूतरे पर बैठ के आसपास के लोगों को इकट्ठा कर लेते थे और एक एक क्या बोलते हैं, संगति बना लेते थे और उसके बाद से हमेशा आदर्श की बातें किया करते। तो इस तरीके से उनका जो व्यक्तित्व था वो बहुमुखी प्रतिभा वाला व्यक्तित्व था, वो लोगों के लिए एक आदर्श थे। यहाँ पे एकदम साफ लिखा भी हुआ है कि देखिए किस तरह से संझा कितनी भी उमस भरी क्यों ना हो, शाम को शीतल ना करती, पर घर के आँगन के आसपास बैठते थे। गाँव के कुछ प्रेमी भी जुट जाते, खंजड़ियाँ कर करतारों की भरमार लग जाती। एक पद बाल गोविंद भगत गाते, उनकी मंडली उसको दोहराती। तो इस तरीके से चाहे वो कार्तिक की सुबह हो, तब वो प्रभात फेरियाँ स्टार्ट करते थे। शाम के समय क्या करते थे, वो बैठ जाते थे, अपने भजन गाते थे और आसपास के जितने भी लोग थे वो एकत्रित होकर उनके भजन को सुनते थे। तो इस तरीके से बाल गोविंद भगत का जो चरित्र था वो लोगों के लिए क्या था, एक आदर्श चरित्र था।